Hello guys, welcome back to my channel. मेरा नाम है चिरंजीत, आप लोग देख रहे हैं EDIT RC. EDIT RC में आपका स्वागत है। मैं आज आप लोगों को सिखाऊंगा कुछ इस टाइप का एडिटिंग। तो इस कमाल के वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो कर दें लाइक। आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि मैं ऐसे एडिटिंग के रिलेटेड ट्यूटोरियल वीडियो आप लोगों के लिए देता रहता हूँ। जिन्होंने मुझे INSTAGRAM, Facebook and TWITTER में फॉलो नहीं किया वो भी कर ले, link in the description box. And without wasting any more time let's start.
Audio Jungle. Audio Jungle.
So मैं यहाँ पे फ्रंट स्क्रीन पर आ चुका हूँ। तो पहले गैलरी को ओपन करके मैं दिखा देता हूँ। तो कुछ इस टाइप की जो है फोटो को मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आपको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है मेरी वेबसाइट से। तो कुछ इस टाइप का देख सकते हो, जैकेट पहना हुआ है, पकड़ा हुआ है, पहना नहीं है। तो मैंने इसको भी मैंने रिमूव कर लिया है, इस फोटो में देख सकते हो। तो ये रिमूव करने के लिए आपको ऑटोडेस्क स्केच बुक की ज़रूरत पड़ेगी, तो वहाँ से आप रिमूव कर सकते हो। आपको अगर रिमूव करना नहीं आता background तो मैं डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक दे दूँगा। तो मैं PicsArt से शुरू करूँगा एडिटिंग। तो मैं जो है पहले PicsArt एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद सिंपली मैं यहाँ पे जाकर, सो ये रहा मेरा फोल्डर। तो मैं पहले जो background का दे रखा है मैं डिस्क्रिप्शन में, उसको ऐड कर लेना है पहले। कुछ इस टाइप का background मिलेगा आपको। तो सबसे पहले ऐड फोटो में जाना है, आपका जो भी डाउनलोड फोल्डर है यहाँ पे मिल जाएगा आपको। तो मैं पहले जो ये ड्रॉप जो है मैं इसको ऐड कर लूँगा। यहाँ पे यहाँ पे ड्रॉप को ऐड कर सकते हो, मैं इसको भी ऐड कर लेता हूँ, अच्छा लगेगा फ़ोटो में। तो मैं कुछ इस टाइप से ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद डन करेंगे इसको। उसके बाद फिर से ऐड फोटो में जाना है, जो भी मॉडल का कट आउट आपने निकाला है उसको ऐड करना है। तो मैंने इस टाइप से मैंने जो background को रिमूव कर लिया है, देख सकते हो आप। तो मैं इसको बड़ा करके एडजस्टमेंट कर लेंगे, इसका जो भी प्लेसमेंट है मैं कर लेता हूँ यहाँ पे। उसके बाद इस फोटो को राइट डाउन करेंगे यहाँ पे। उसके बाद फिर से ऐड फोटो में जाना है। तो पहले उसके बाद क्या करना है, इस फोटो को ऐड करना है, पबजी मोबाइल का जो भी कैरेक्टर का फ़ोटो है। उसके बाद राइट स्वाइप करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे कट आउट का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद कुछ इस टाइप से आपको पेंट करते आना है हेलमेट पे। सिर्फ हेलमेट को जो है मुझे लेना है, तो मैं कुछ इस टाइप से हेलमेट को सिलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद राइट डाउन करेंगे यहाँ पे। तो देख सकते हो जहाँ पर भी सिलेक्ट नहीं हुआ है उस जगह पे ब्रश कर लेंगे। तो यहाँ पे कुछ इस टाइप से रिस्टोर को सिलेक्ट करके ब्रश को पेंट कर लेंगे। तो अभी देख सकते हो बारह बज गया है ट्वेंटी में।
तो मैं सिंपली यहाँ पे ब्रश कर लेता हूँ। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे गर्दन भी सिलेक्ट हो चुका है। तो इरेज वाले टूल में जाएंगे, इसका साइज़ थोड़ा कम करेंगे 24, और कुछ इस टाइप से इरेज कर लेंगे, क्योंकि मुझे ये पार्ट जो है मुझे नहीं चाहिए, सिर्फ मुझे हेलमेट चाहिए। तो मैं जूम करके इसको जो है रिमूव कर लेता हूँ जो एक्स्ट्रा पार्ट है। कुछ उसके बाद यहाँ पे कुछ इस टाइप से सेव कर लेना है, इसको हाथ पर जो है बिठा लेना है कुछ इस टाइप से। तो थोड़ा बड़ा कर लेना है और बिठा कर यहाँ पे राइट डाउन कर लेना है। उसके बाद फिर से ऐड फोटो में जाना है। तो यहाँ पर जो मेरा फ़ोटो जो है मैं दूसरी फ़ोटो को उठा लेता हूँ कुछ इस टाइप से। तो यहाँ पर एक ये वाला फ़ोटो मिलेगा आपको, ऐड कर लेना है। उसके बाद इसको कंधे पर जो है कुछ इस टाइप से ऐड कर लेना है। ये देख सकते हो गान पीछे है और एक है ये जो बेल्ट जो है यहाँ पर एडजस्टमेंट कर लेनी है अपने मुताबिक से। तो मैं यहाँ से अपने मुताबिक से जो है एडजस्टमेंट कर लेता हूँ, थोड़ा सा बड़ा करके एडजस्टमेंट जो है मैंने कर लिया है। उसके बाद फिर से ऐड फोटो में जाना है, डन करके भी जा सकते हो। तो मैं फिर से ऐड फोटो में जाता हूँ। उसके बाद मैं फिर से और एक फ़ोटो को ले लूँगा। यहाँ पे ये बेल्ट वाली जो फ़ोटो है इसको ऐड कर लेंगे। तो इसको डन करके ही करना है आपको, वरना ये सिलेक्ट हो जा रहा है बार बार, ये प्रॉब्लम हो सकती है आपको एडिटिंग में, तो इसलिए उसको डन कर लेना है पहले। तो कुछ इस टाइप से बड़ा करके कमर पे बिठा लेना है। ये बेल्ट और जो है काफ़ी अच्छी तरह से मैंने बिठा लिया है। तो थोड़ा सा राइट ले जाएंगे यहाँ पे लेफ़्ट कुछ इस टाइप से। उसके बाद डन कर लेंगे यहाँ पे। डन करने के बाद फिर से ऐड फोटो में जाना है और एक PNG को ऐड करना है। ये एडिटिंग जो है काफ़ी सिंपल है। तो उसके बाद सिंपली इस फोटो को ऐड करना है लाइट वाला PNG को। उसके बाद यहाँ पे इसका ब्लेंडिंग मोड चेंज कर लेंगे, यहाँ पे ब्लेंड पर फिर स्क्रीन। तो मैं थोड़ी सी इस साइड से लाइट जो है दूंगा और इसका ऑपोसिटी मैं थोड़ा सा कम कर लूँगा।
थर्टी फोर के आसपास। उसके बाद राइट डाउन करेंगे यहाँ पे, फिर से ऐड फोटो में जाना है, बस आपको पीएनजी को ऐड कर लेना है। ये सारी पीएनजी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रखा है ऑलरेडी। उसके बाद इस फोटो को ऐड करके ऐड कर लेना है। इस फोटो को भी सिंपली ब्लेंडिंग मोड को चेंज करना है आपको, स्क्रीन दो साइड से दे देंगे कुछ इस टाइप से। ये देख सकते हो काफ़ी क्लासिक लुक आ जाएगा इस फोटो में। तो इसका मैं कैपेसिटी को कम ज़्यादा करके दिखा देता हूँ। देख सकते हो बेकार लग रही फ़ोटो, लेकिन आप जब मैं इसका कैपेसिटी बढ़ा दूंगा देख सकते हो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो मैं इसको रखूँगा सेवेंटी टू के आसपास। उसके बाद डन करेंगे यहाँ पे, फिर से ऐड फोटो में जाना है। ये सारी पीएनजी के मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है दे रखा है। उसके बाद क्या करना है, इस फोटो को ऐड करना है। ऐड करेंगे यहाँ पे और इसका भी ब्लेंडिंग मोड को चेंज कर लेना है। स्क्रीन कुछ इस टाइप से जो है रख देंगे। ये फायर वाली पीएनजी देख सकते हैं, एकदम रियल लग रहा है फोटो। उसके बाद सिंपली डन, फिर से ऐड फोटो में जाना है और यहाँ पे और एक पीएनजी को ऐड कर लेना है। ये जो है देख सकते हो बैटल ग्राउंड्स मोबाइल इंडिया, तो इसको ऐड कर लेना है। ये फ़ोटो जो है काफ़ी कूल लगने वाली है। तो मैं यहाँ से पोजीशन कर लेता हूँ कुछ इस टाइप से। उसके बाद यहाँ पे राइट डन करेंगे और उस पीएनजी को दोबारा भी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ कुछ इस टाइप से। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और फिर से यहाँ पे जाकर ये जो राइट का कंधा है यहाँ पे देंगे इस पीएनजी को। आप दे भी सकते हो, वरना ख़राब लगेगी, एक साइड में होगा एक साइड में नहीं है तो ख़राब लग सकती है। तो मैं यहाँ पे जाकर सिंपली फ्लिप रोटेट ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे तो मैं इसको रोटेट कर लूँगा कुछ इस टाइप से बड़ा करके। मैं जूम आउट कर लेता हूँ, मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ, यहाँ पे फ़ोटो को जो है जूम इन कर लेता हूँ। उसके बाद कुछ इस टाइप से बिठा लेना है। उसके बाद इस फोटो को सिलेक्ट करके इरेजर वाले टूल में जाना है। ये जो गान का जो पीएनजी है इसको इरेज कर लेना है। और यहाँ पर भी कर लेना है। रिस्टोर पर जाकर और इरेजर वाले टूल पे सिलेक्ट करके कुछ इस टाइप से इरेज कर देना है। उसके बाद राइट डन कर लेंगे और उसके बाद जाएंगे ड्रॉ टूल के अंदर। उसके बाद इस इमेज को सेव कर लेंगे यहाँ पे। उसके बाद लाइटरूम एप्लीकेशन को ओपन करके इस फोटो को ऐड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर जो है कलर ग्रेडिंग करेंगे यहाँ पे।
पहले क्या करना है, लाइटरूम एप्लीकेशन को मैं रोटेट जो है कर लेता हूँ, आपको दिखने में आसानी होगी। तो मैंने लाइटरूम एप्लीकेशन को ओपन कर लिया, रोटेट भी कर लिया है। ऐड फोटो में क्लिक करना है, इस फोटो को ऐड कर लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हो फोटो जो है ऐड हो चुका है, ये देख सकते हो फोटो। तो यहाँ पे नॉर्मल से जो है कलर ग्रेडिंग करेंगे थोड़ा वगैरह। तो मैं लाइट वाला ऑप्शन पे क्लिक करूँगा पहले, इसका एक्सपोजर थोड़ा सा डाउन करूँगा 0.8, कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा कम -12, हाईलाइट को थोड़ा सा बढ़ाएंगे, ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे हाईलाइट को, वरना फ़ोटो देख सकते हो काफ़ी डर लगेगी। तो मैं 11 तक उठा लेता हूँ, 10 तक या 11 तक। तो मैं इसको 11 रख लूँगा। शैडोज़ को थोड़ा सा उठा लेंगे 3 तक। इसका वाइट्स थोड़ा सा प्लस करेंगे 6 के राउंड 6 के तक। और इसका जो ब्लैक्स जो है मैं 29 तक कम कर लूँगा, -29। देख सकते हो काफ़ी जो है लाइट एडजस्टमेंट हो चुके हैं काफ़ी हद तक। उसके बाद कलर वाला ऑप्शन पे जाना है, इसका टेम्परेचर थोड़ा सा उठा लेना है 2 तक। इसका टिंट रखना है तकरीबन 8 तक। वाइब्रेंस को थोड़ा सा उठा लेना है 26। सिचुएशन को मैं 0 रहने दूंगा, फ़ोटो जो है ख़राब हो जाएगा, स्किन टोन जो है बेकार लगेगी, तो इसलिए मैं सिचुएशन को 0 करूँगा। मिक्स वाले टूल में जाना है, पहले येलो येलो कलर को सिलेक्ट करना है, तो डाउन कर लेना है बिल्कुल ह्यू को। सिचुएशन को भी थोड़ा सा डाउन सिक्सटी, सिक्सटी के आसपास रखूँगा मैं तकरीबन सिचुएशन को, तो मैं 60 तक कर लेता हूँ। और जो ह्यू जो है 63। उसके बाद क्या करना है, जो फर्स्ट जो कलर है उसको सिलेक्ट करके थोड़ा सा प्लस करना है लेमन उसको। उसके बाद एक्वा कलर को सिलेक्ट करना है, थोड़ा सा ह्यू को बढ़ा लेना है 7 तक। सिचुएशन को बढ़ाना है ज़्यादा थोड़ा सा 39 के आसपास। सिचुएशन को रखूँगा मैं 39 और ह्यू को थोड़ा और बढ़ा लेता हूँ। ये देख सकते हो इसका कलर, तो मैं इसको रखूँगा तकरीबन 22। उसके बाद जो ब्लू कलर जो है मैं थोड़ा सा डाउन कर लूँगा 30 तक। सिचुएशन को थोड़ा सा प्लस 7। उसके बाद यहाँ पे डाउन करेंगे, इफेक्ट वाले टूल में जाएंगे, विग्नेट थोड़ा सा देंगे, इसका टेक्सचर जो है मैं थोड़ा सा बढ़ा लूँगा 12 तक, और इसका क्लैरिटी को मैं थोड़ा सा कम कर लूँगा 5 तक। ये देख सकते हो फोटो जो है काफ़ी अमेजिंग बन चुकी है। तो इस फोटो को सेव करने के लिए सिंपली शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और सेव टू डिवाइस कर लेंगे।
और मैं एक लाइटरूम का प्रीसेट भी दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, उसको भी डाउनलोड कर लेना है। और उसके बाद उस लाइटरूम प्रीसेट को भी ऐड कर लेना है। तो मैं पहले लाइटरूम एप्लीकेशन में चला जाता हूँ। तो कुछ इस टाइप का एक लाइटरूम प्रीसेट मिलेगा आपको। तो पहले थ्री डॉट में जाना है, इसका कॉपी सेटिंग कर लेना है, उसको डाउन करना है, इसी फोटो में जाना है। तो इसको मैं बिफोर कर लेता हूँ पहले जैसा। उसका थ्री डॉट में क्लिक करेंगे और पेस्ट सेटिंग कर देंगे। तो एक क्लिक के अंदर जो है काफ़ी अच्छा एडिट हो जाएगा, ये देख सकते हो। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो को कर दे एक लाइक, और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखा हुआ है उसको बहुत बहुत धन्यवाद। और मिलता है एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।